हिंदुस्तान के किसी कौने से जब हिंसा की खबरे आती हैं तो देश को चिंता होना बड़ा स्वाभाविक है यह हमारा देश बुद्ध और गांधी का देश है देश की एक्ता के लिए जी जान लगाने देने वाले सरदार प्रटेल का देश है सद्यों से हमारे पुर्वजों ने सारवजनी घीवन मुल्यों को अहिंसा को समाधर को स्विकार किया हुआ है हमारी जहेन में भरा हुआ है अहिंसा पर्मो धर्म यह हम बच्पन से सुनते आये हैं कहते आये हैं मैंने लाल के लिए से भी कहा था कि आस्था के नाम पर हिंसा बर्दास्त नहीं होगी चाहे वो सामप्रदैक आस्था हो चाहे वो राजनेतिक विचारधाराओं के परति आस्था हो चाहे वो व्यक्ति के परति आस्था हो चाहे वो परंपराओं के परति आस्था हो आस्था के है उसमें हर व्यक्ति को न्याय पाने की हर प्रकार की व्यवस्ता है देश वाशियों को विश्वाद दिलाना चाहता हूं कानुन हात में लेने वाले हिंसा के राह पर दमन करने वाले किसी को भी चाहे वो व्यक्ति हो या समू हो न ये देश के भी बरदास करेगा और नहीं कोई सरकार बरदास करेगी हर किसी को कानून के सामने जुकना होगा कानून जवाब दे ही ताय करेगा और दोशितों को सजा देखे रहेगा मेरे प्यारे देशवासियों हमारा देश विविदताओं से भरा हुआ है और ये विविदताओं खान पान रहन सहन पहनाव वहां तक स्विमित नहीं है जीवन के हर विहवार में हमें विविदताओं नजर आती है यहां तक कि हमारे तिहार भी विविदताओं से भरे हुए है और हजारों साल पुरानी हमारी सांस्कृतिक विरासत होने के कारण सांस्रूतिक परंपराई देखे, सामाजिक परंपराई देखे, आतियासिक गटनाई देखे तो शायद ही 365 दिन में कोई दिन बचता होगा जबकि हमारे यहां कोई तेहार से न जुड़ा हुआ हो और ये भी आपने देखा होगा कि हमारे सारे तेहार प्रकृती के समय पत्रक के अनुसार चलते हैं प्रकृती के साथ सिधा सिधा समझ दाता है हमारे बहुत सारे त्योहार तो सीधे-सीधा किसान से जुड़े हुए होते हैं, मच्वारों से जुड़े हुए होते हैं आज मैं त्योहारों की बात कर रहा हूँ, तो सबसे पहले मैं आप सबको मिच्छामी दुड़म कहना चाहूँगा जैन समाज में कल समवत्सरी का पर्व मनाये गया जैन समाज में भाद्रमास में पर्यूशन पर्व मनाये जाता है पर्यूशन पर्व के अखरी दिन समवत्सरी का दिन होता है यह सच्विज में अपने आप में एक अध्भूत परमपड़ा है समवत सरी का पर्व, शमा, अहिंसा और मैत्री का प्रतीक है इसे एक प्रकार से शमा वानी पर्व भी कहा जाता है और इस दिन एक दूसरे को मिच्छामी दुक्डम कहने की परंपरा है वैसे भी हमारे सास्त्रों में शमा विरस से भूषणम यनि शमा विरों का भूषण है, शमा करने वाला वीर होता है ये चर्चाप हम सुनते ही आये हैं और मात्मा गादी दो हमेशा कहते थे शमा करना तो ताकतवर व्यक्ति की विशेस्ता होती है सेक्षपियर ने अपने नाटक The Merchant of Venice में शमा भाव के महत्व को बताते हुए लिखा था Mercy is twice blessed, it blessed him that gives and him that takes अर्थात शमा करने वाला और जिसे शमा किया गया दोनों को भगवान का आशिर्वात प्राप्त होता है मेरे पैरे देश्वासियों, इन दिनों हिंदुस्तान के हर कौने में गणेश्च चतूर्थी की धूम मची हुई है और जब गणेश्च चतूर्थी की बात आती है तो सारवजनी गणेशोसव की बात्षवा भावी है बाल गंगाधर लोक माने तिलक ने 125 साल पूर्व इस परंपरा को जन्म दिया और पिछले 125 साल आजादी के पहले वो आजादी अंदोलन का प्रतिक बन गए थे और आजादी के बाद वे समाज स्विक्षा समाजिक चेतन जगाने के प्रतिक बन गए है गणेश्यतुर्थी का पर्व दस दिनों तक चलता है इस महा पर्व को एकता, समता और सुचेता का प्रतिक कहा जाता है सभी देश्वाशियों को गणेशोचों की बहुत बहुत शुप कामना है अभी केरल में ओनम का तियोहार मनाये जा रहा है भारत के रंग बिरंगे तियोहारों में से एक ओनम केरल का एक प्रमुक तियोहार है ये पर्व अपने सामाजिक और सांसुर्थिक महत्व के लिए जाना जाता है ओनम का पर्व केरल की समरुद्ध सांसुर्थिक दरोर को प्रद्रशित करता है ये पर्व समाज में प्रेम और स्वहार्द का संदेश देने के साथ साथ लोगों के मन में एक नई उमंग, नई आशा, नया विश्वास जागरूत करता है और अब तो हमारे त्योहार भी टूरिजम के आकर्शन का भी कारण बनते जा रहे हैं और मैं तो देश्वास्यों के कहूँगा कि जैसे गुजरात में नवरात्री का उत्सव या बंगाल में दूर्गास उत्सव एक प्रकार से टूरिजम का आकर्शन बन चुके हैं हमारे और त्योहार भी विदेश्यों को आकर्शित करने के लिए एक अउसर है उस दिशा में हम क्या कर सकते हैं सोचना चाहिए इन त्योहारों की स्रंखला में कुछ ही दिन बाद देश भर में इद उल्जुहा का परवर भी मनाये जाएगा सभी देश्यों को इद उल्जुहा की बहुत बहुत बधाईयां बहुत शुपकामना है त्योहार हमारे लिए आस्था और विश्वास के प्रतिक तो है ही हमें नए भारत में त्योहारों को स्वच्चता का भी प्रतिक बनाना है पारिवारिक जिवन में तो स्वफार और स्वचता जुड़े हुए है त्योफार की तैयारी का मतलब है साफसफाई यह हमारे लिए कोई नई चीज नहीं है लेकिन यह सामाजिक स्वफाव बनाना भी जरूरी है सारवजनिक रूप से स्वचता का आगरह सिर्फ घर में नहीं हमारे पूरे गाउं में, पूरे नगर में, पूरे शहर में हमारे राज्य में, हमारे देश में स्वचता यह तोहारों के साथ एक अतूठ हिस्सा बनना ही चाहिए है मेरे प्यारे देशवासियों आधुनिक होने की परिभाशाएं बदलती चलिया रही है इन दिनों एक नया डायमेंशन एक नया पेरामिटर आप कितने समस्कारी हो कितने आधुनिक हो आपकी थौट प्रोसेस कितनी मोडन है इस वे जानने में एक तराजुबी काम में आने लगा है और वो है एन्वार्में कि प्रती आप कितने सजग है आपके अपनी गतिविधियों में इको फ्रेंडली एन्वार्मेंट फ्रेंडली व्यवार है कि उसके खिलाब है समाज में अगर उसके खिलाब है ताज बुरा मना जाता है और उसी का प्रणाम में देख रहा हूं कि इन दिनों एक गणे सोचो में भी इको फ्रेंडी घंपती मानों एक बड़ा भ्यान खड़ा हो गया है अगर आप यूटूब पर जाकर के देखेंगे हर घर में बच्चे गणेश जी बना रहे हैं मिट्टी लाकर के गणेश जी बना रहे हैं उस पर रंग पोताई कर रहे हैं कोई वेजेटेबल के कलर अके रगा रहा है कोई कागज के टुक्ड चिपका रहा है भाती भाती के प्रहुका हरопरिवारा हो रहे हैं एक प्रकार से एक प्रल्मेंट कॉंस्यस्नेस का इतना बड़ा व्यापक प्रशुक्ष्ञ इस गंशोषव में देखने को मिला है शायद ही पहले कभी मिला हो मिड कर रहे हैं तीकि कितना बड़ा बड़लाव आया है और इस सुखत बड़लाव है और जैसा मैंने कहा हमारा देश करोडों करोडों तेजस्वी दिमागों से भी भरा हुआ है और बड़ा अच्छा लगता है जो कोई नए नए इनोवेशन जानते हैं मुझे किसे ने बताया कि कोई एक सक्जन है जो स्वायम एंजीनियर है उन्होंने एक बिशिस्ềतर प्रकार से मिट्टी खटी करके उसका कॉमिनेशन करके गनेश जी बनाने की ट्रेनिंग लोकों की की और वह एक छोटी सी Detroit में पानी में गनेश विशर्जन होता है तो उसी में रखते हैं तो वो पा सता का भ्यान प्रारम किया था दो अक्तुबर को उसको तीन साल हो जाएंगे और उसके सकारात पक परणाम नजर आ रहे हैं सोचालयों की कवरेज 49 प्रतिशत से करीब करी 67 प्रसेंट पहुंची है दो लाग तीसाजार से भी जादा गाउं खुले में सौच से अपने आपको मुक्त गोशित कर चुके हैं पिछले दिनों गुजरात में भेंकर बाढ आई काफी लोग अपना जान गमा बिठे लेकिन बाढ के बाढ के बाढ जब पानी कम हुआ तो हर जगह इतनी गंदगी फैल गई थी ऐसे समय में गुजरात के बनास काटा जिले के धाने रा में जियमियत उलेमाए हिंद के कारकरताओं ने भाड प्रभावित बाइस मंदीर एवं तीन मस्जिदों की चरण बद्ध तरीके से सापसफाई की खुद ने पसिना बनाया सब लोग निकल पड़े स्वच्छता के लिए एकता का उत्तम उधारन हर किशुको प्रेणा देने वाला ऐसा उधारन जिमियत उलेमाए हिंद के सभी कारकरताओं ने दिया स्वच्छता के लिए समर्पन भाव से किया गया प्रियास यह गया हमारा 27 वभाव वन जाए तो हमारा देश कहां से कहां पहुँच सकता है मेरे पहले देशवासियों मैं आप सभी से काहवान करता हूँ कि एक बार फीर दो अक्तुबर गांधी जेंती से 15-20 दिन पहले से ही स्वच्छता ही सेवा जैसे पहले कहते हैं जन सेवा यही प्रभू सेवा स्वच्छता ही सेवा कि एक मुहीम चनाए पूरे देश में स्वच्छता के लिए माहोल बनाए जैसा अवसर मिले जहां भी अवसर मिले हम अवसर ढूंडे लेकिन हम सभी जुडे इसे एक प्रकार से कि दिवाली की तयारी म मान ले दुर्गापुजा की तैयरी मान ले स्रमदान करे चुट्टी के दीनिया रईवार को इकट्टा होकर एक साथ काम करे आसपडोस की बस्ति में जाए नदिक के गाउं में जाए लेकिन एक अंदोलन के रुपे करे मैं सभी एंजियोस को स्कूलों को कॉलेजिस को सामाज गांदिक, सांस्कृतिक, राजनेतिक, नेतृत्व को, सरकार के अपसरों को, कलेक्टरों को, सरुपंचों को, हर किसी से आग्र करता हूं कि दो अक्तुबर महात्मा गांदी की जन्म जैनति की पहले ही 15 दिन हम एक ऐसी स्वच्चता का वातावन बनाया है, ऐसा स्वच्चत निर्मान के बाद, आप अपना नाम और उस परिवार का नाम प्रविष्ठ कर सकते हैं, जिसकी आपने मदद की है, मेरे सोशल मिडिया के मित्र कुछ रत्रात्मा कर भ्यान चला सकते हैं, और वर्चुल वर्ड को धरातल पर काम होस की प्रेणा बना सकते हैं, स्वच्च संक फिल्म बनाने किस परदा है, चित्रकला प्रतियोगत आयुजीत किया जा रहा है, इसमें आप विबिन भाशाओं में निबन लिख सकते हैं, और उसमें कोई उमर की मर्यादा नहीं है, कोई एज लिमिट नहीं है, आप शॉर्ट फिल्म बना सकते हैं, अपने मोबैल से बना उसमें से जो बेश तीन लोग चुने जाएंगे, डिस्टिक लिवल पे तीन होंगे, स्टेक लिवल पे तीन होंगे, उनको पुरसकार दिया जाएगा, तो मैं हर किसी को निमतर देता हूँ, कि आईए, स्वच्छता के अभियान के इस रुप में भी आप जुड़े, मैं फ स्वच्छता ही सेवा इस मंतर को घरगर पहुँचाएं, स्वच्छता के लिए कोईन को एक कदम उठाएं, स्वयम परिश्रम करके इस पे हिस्सेदार बनें, आप देखिए गांदी जन्ती की दो अक्तुबर कैसी चमकेगी, आप कल्पना कर सकते हैं, पंद्रा दिन की सफा स्वच्छता ही सेवा के बाद, दो अक्तुबर को जब हम गांदी जन्ते बनाएंगे, तो पुझ्य बापु को सद्धांजली देने का हमारे भीतर कितना एक पवित्र आनन्द होगा। मैं इसलिए आभार व्यक्त करना चाहता हूँ, रंड स्विकार करना चाहता हूँ, क्योंकि मन की बात के इस कारकम के साथ देश के हर कौने से लाखों लोग जुड़ जाते हैं। सुनने वाले की सद्ध क्या तो करोडों में हैं। मैं इंतजार करता हूँ, मैं लालाइत रहता हूँ, क्योंकि आपकी हर बात से मुझे कुछ सीखने को मिलता है। मैं जो कर रहा हूँ, उसको कसोटी पर कस्रे का आउसर मिल जाता है। बहुत सी बातों को नए इस तरीके से सोचने के लिए आपकी छोटी छोटी बाते भी मुझे काम आती है। और इसलिए मैं आपके इस योगदान के लिए आपका आभार व्यक्त करता हूँ, आपका रहन स्विकार करता हूँ। और मेरा प्रयास रहता है कि ज़्यादा सा ज़्यादा आपकी बातों को मैं स्वयम देखूं, सुनूं, पढ़ूं, समझूं और ऐसी ऐसी बाते आती हैं। अब देखिए, अब इस फॉन कॉल से आप भी अपने आपको को रिलेट करते होंगे। आपको भी लगता हूँ, हाँ यार, आपने कभी ऐसी गलती की हैं। कभी-कभी तो कुछ चीजे हमारे आदत का ऐसी हिस्सा बन जाती हैं, कि हमें लगता ही नहीं है कि हम गलत करते हैं। प्रदान मंत्री जी, मैं अपकोना से अपकरना बोल रही हूँ, मैं अपनी एक सहेली के बारे में बताना चाहती हूँ, वह हमेशा लोगों की मदद करने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी एक आदत देखकर मैं हैरान हो जाती हूँ, मैं एक बार उसके साथ शॉपिंग करने मॉल गई थी, एक साधी पर उसने 2000 रुपे बड़े आराम से खर्च कर दिये, और पीजा पर 450 रुपे, जबकि मॉल तक जाने के लिए जो आटो बिया था, उस आटो वाले से बहुत देर तक 5 रुपे के लिए मॉल भाव करती रही, वापस लोटते हुए रास्ते में सबज खरीदी और हर सबजी पर फिर से मॉल भाव कर 45 रुपे बचाए, मुझे बहुत बुरा लगता है, बड़ी बड़ी जगे एक बार भी बिना पूछे बड़े बड़े बुपतान कर देते हैं, और हमारे मेहनत कज भाई बहनों से थोड़े से रुपे के लिए जगरा करते है उन पर अविश्वास करते है, आप अपनी मन की बात में इस बारे में जरूर बताए किसी छोटे दुगांदार से सब्जी बेचनी मालों से हमारा सम्मंद आ जाता है, कभी ओटो रिक्षा बारे से सम्मंद आता है, जब भी हमारा किसी मेहनत कस्व्यक्ति के साथ सम्मंद आता है, तो हम उससे भाव का तोलमोल करने लग जाते हैं, मोल भाव करने लग जाते है नहीं इतना नहीं दो रुप्या कम करो पांच रुप्या कम करो और हमी लोग किसी बड़ी रेस्टरोन में खाना खाने जाते हैं तो बील में क्या लिखाए देखती भी नहीं है धढ़ाम से पैसे दे देते हैं इतना ही नहीं शोरूम में साड़ी खरीदने जाएं कोई मोलभाव नहीं करते हैं लेकिन किसी गरीब से अपना नाता आ जाएं तो मोलभाव किये विरा रहते नहीं है गरीब की मन को क्या होता होगा ये कभी आपने सोचा है उसके लिए सबाल दो रुपे पांच रुपे अगर नहीं है उसके रुदय को चोट पहुंचती है कि आपने वो गरीब है इसलिए उसकी इमानदारी पर शक किया है दो रुपे पांच रुपे आपके जीवन में कोई फरक नहीं पड़ता है लेकिनि आपकी छोटी सी आदत उसकी मन को कितना गेहरा धक्का लगाती होगी कि कभी सोचा है मड़म मैं आपका आभरी हों आपने इतना रुदय को चुने वाना फोन कोल कि एक मैसेज मिजे दिया मुझे विश्वास है कि मेरे देश्वासी भी गरीब के साथ ऐसा वेहवार के निए आदत होगी तो जरूर छोड़ देंगे मेरे प्यारे नवज़मान साथियों 29 अगस को पुरा देश राष्टिय खेल दिवस के रूप में मनाता है यह महान होकी प्लेयर और होकी के जादुगर मेजर ध्यान चेंजी का जन्म दिवस है होकी के लिए उनका योगदान अतुलनिय था मैं इस बात का समरण इसलिए करा रहा हूँ कि मैं चाहता हूँ कि हमारे देश की नई पीड़ी खेल से जुड़े खेल हमारे जियून का हिस्सा बने अगर हम दुनिया के युवा देश है तो हमारी ये तरुणाई खेल के मैदान में भी नजर आनी चाहिए स्पोर्ट्स याने फिजिकल फिटनेस मैंटल एलटनेस पर्सनालिटी एनहेंसमेंट मैं समगता हूँ इससे ज़्यादा कैसे ही है खेल एक प्रकार से दिलों का मेल के एक बहुत बड़ी जड़ी उटी है हमारी देश की युवा पिड़ी खेल जगत में हा गया है और आज कॉम्पुटर के यूग में तो मैं आगा भी करना चाहूँगा कि प्लेइंग फिल्ड प्लेइ स्टेशन से ज़्यादा महत्पूर है कम्पुटर पर फिफा खेलिए लेकिन बाहर मैदान में भी तो कभी फुटबॉल के साथ कर्तब करके दिखाईए कम्पुटर पर क्रिकेट खेलते होंगे लेकिन खुले मैदान में आस्मान के नीचे क्रिकेट खेलने का आनन कुछ और होता है एक समय था जब परिवार के बच्चे बहार जाते तो माँ पहले पुटर तो तुम कब बापिस आऊगे आज हालत यह हो गई है कि बच्चे घर में आते ही ये कौने में या तो कार्टून फिल्म देखने में लग जाते हैं या तो मोबाइल गेम पर चिपक जाते हैं और तब मा को चिल्हा करके कहना पड़ता है तु कब बाहर जाएगा वक्त वक्त की बाद है वो भी एक जमाना था जब मा बेटे को कहती थी तु कब आऊगे और अज यह हाल है कि मा को कहना पड़ता है बेटा तुम बाहर कब जाओगे नवजवान दोस्तों खेल मंत्राले ने खेल प्रतिबा की खोश और उन्हें निखारने के लिए एक स्पोर्ट्स टैलेंट सर्च पोर्टल तैयार किया है जहां पूरे देश से कोई भी बच्चा खेल मंत्राले ट्रेनिंग देगा और मंत्राले कल ही इस पोर्टल को लॉंच करने वाला है हमारे नवजवानों के लिए तो खुशी की खबर है कि भारत में 6-28 अक्तुबर तक फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप का आउजन होने जा रहा है दुनिया भरते 24 स्थी में भारत को अपना घर बनाने जा रही है आईए बिश्व से आने वाले हमारे नवजवान महमानों का खेल के उत्सव के साथ स्वागत करे खेल को एंजोई करे देश में एक महोल बनाए जब मैं आज खेल की बात कर रहा हूं तो मैं पिछले हफ्ते एक मेरे मन को बढ़ा ही छू जाने वाली घटना घटी देश वाशों के साथ सेर करना चाहता हूं मुझे बहुत ही छोटी आयू की कुछ बेटियों से मिलने का मोका मिला और उसमें से कुछ बेटियां तो हिमाले में पैदा हुई थी समंदर से जिनका कभी नाता भी नहीं था ऐसी हमारी देश की छे बेटियां जो नेवी में काम करती हैं उनका जजबा, उनका होसला हम सब को प्रेणा देने वाला है ये छे बेटियां एक छोटी सी बोट ले करके आयनेस्वी तरिनी उसको ले करके समंदर पार करने ले निकल पड़ेगी इस अभ्यान का नाम दिया गया है नावी का सागर परिक्रमा और वे पूरी पिश्व का ब्रह्मन करके महिनों के बाद, कई महिनों के बाद भारत लोटेगी कभी एक साथ 40-40 दिन पानी में विताएगी, कभी कभी 30-30 दिन पानी में विताएगी समंदर के लहरों के बीच, सहस के साथ हमारी ये छे बेटियां और ये विश्व में पहली घटना हो रही है कौन हिंदुस्तानी होगा जिने हमारी इन बेटियों पर नाज न हो मैं इन बेटियों के जज़वे को सलाम करता हूँ और मैंने उनसे कहा है कि वो पूरे देश के साथ अपने अनुभवों को साजा करें मैं भी नरेंद मोदी एप पर उनके अनुभवों के लिए एक अलग व्यवस्ता करूँगा ताकि आप जुरूर उसे पड़ पाएं क्योंकि एक प्रकार से यह सहस कथा है स्वानुभव की कथा होगी और मुझे खुशी होगी इन बेटियों की बातों को आपके तक पहुचाने में मेरी इन बेटियों को बहुत बहुत शुबकामना है बहुत बहुत आशिरवाद है मेरे पैरे देशवासियों पांच सितंबर को हम सब सिख्षक दिवस मनाते हैं हमारे देश के भूदपुर्वराश्पती डाक्टर रादर कर्शन जी का एजन्म दिवस है तो राश्पती थे लेकिन जीवन भरपने आपको एक सिख्षक के रुप में ही वो प्रस्थूत करते थे वो हमेशा सिख्षक के रुप में ही जीना पसंद करते थे तो इस शिख्षक के प्रती समर्पित थे एक अध्येता, एक राजनेक, भरत का राश्पती, लेकिन हर पल एक जीते जाते शिक्षक, मैं उनको नमन करता हूँ, महान वैज्ञानिक Albert Einstein ने कहा था, It is the supreme art of the teacher to awaken joy in creative expression and knowledge, अपने शात्रों में स्रजनात्पक भाव और ज्यान का आनन जगाना ही, एक शिक्षक का सबसे महत्वपून गून है, इस वर्जम हम सिक्षक दिवस मनाएं, क्या हम सब मिलकर के एक संकल्प कर सकते हैं, एक मिशन मोड में का भियान चला सकते हैं, Teach to Transform, Educate to Empower, Learn to Lead, इस संकल्प के साथ इस बात को आगे बढ़ा सकते हैं क्या, हर किसी को पांच साल के लिए किसी संकल्प से बांधिये, उस वो सिद्ध करने का रास्ता दिखा लिए, और पांच साल में वो पाकर के रहे, जीवन में सफल होने का आनन्द पाएं, ऐसा माहूल हमारी स्कूल, हमारी कॉलेज, हमारी सिक्षक, हमारी सिक्षा संस्तान ये कर सकते हैं, और हमारे देश में जब हम Transformation की बात करते हैं, तो जैसे परिवार में मा की याद आती है, वैसे ही समाज में सिक्षक की याद आती है, Transformation में सिक्षक की बहुत बड़ी भूमिका रहती है, हर सिक्षक के जीवन में कहीं ने कहीं ऐसी घटना हैं, कि जिसके सहज प्रयासों से किसी की जिन्गी के Transformation में सफलता मिली होगी, अगर हम सामोही प्रयास करेंगे, तो राष्टर के Transformation में हम बहुत बड़ी भूमिक आता करेंगे, आईए, Teach to Transform, इस मंत्र को लेकर के चल पड़ें। क्या आप कह सकते हैं, क्या आकड़े ये दिखाते हैं कि आज तीन साल बाद भारत वर्ष financially जादा सिक्योर है या जादा सशक्त हैं, और क्या ये सशक्तिकरण और सुविधाएं हमारी महलाओं को, किसानों को, मजदूरों को, गाओं और कजबों तक भी प्राप्त हो पाई ह मेरे प्यारे देश्वासियों, प्रधान मंत्री जन्धन योजना, financial inclusion, ये भारत में नहीं, पूरे बिश्व में आर्थी जगत के पंडितों की चर्चा का विशे रहा है। 28 अगस 2014 को, मन में एक सपना लेकर कि इस अभियान को प्रारंब किया था। कल 28 अगस को, इस प्रधान मंत्री जन्धन योजना के अभियान को तीन साल हो रहे हैं। 30 करोड नए परिवारों को इसके साथ जोड़ा है, बैंक एकाउंट खोला है। वो पैसों की बच्चत करने लगा है, वो पैसों की सुरक्षा महसूस कर रहा है। कभी पैसे हाथ में रहते हैं, जेब में रहते हैं, गर में हैं, तो फालतु खर्च करने का मन कर जाता है। अब एक सयम का माहोल बना है। और दिर दिर उसको भी लगने लगा है कि पैसे कहीं बच्चों के काम आ जाएंगे। आने वाले दिनों में कोई अच्छा काम करना है तो पैसे काम आएंगे। इतना ही नहीं। जो गरीब अपने जेब में रूपे काड़ देखता है। तो अमी मंत्री जंदन योजना में हमारे गरीबों के द्वारा करिब 65,000 करोड रूपया बैंकों में जमा हुआ है एक प्रकार से गरीब की ये बच्षत है ज्याने वाले दिनों में उसकी ताकत है और प्रदान मंत्री जंदन योजना के साथ जिसका अकाउंट खुला उसको इनसौरं सा प्रीमियम आज वो गरीबों की जिन्गी में एक नया विश्वास पर जाकर कई परिवारों में एक रुपिय के भीमे के करण जब गरिवार में संकट आया परिवार के मुख्या का जीवन अंत हो गया कुछी दिनों में उससे दो लाग रुपे मिल गए प्रधान मत्री अब खड़े हो करके कुछ करने का इरादा वाले नवजवान हो करोडों करोड नवजवानों को प्रधान मंत्री मुद्रा योजना से बेंकों से nut कोई गारंटी पैसे मिलेँ और वो स्वैम अपने पैरों पर खड़े हुई इतना ही नहीं, हर किसी ने एकाद एकाद दो को रोजगार देने का सफल प्रयास भी किया है, पिछले दिनों बैंक के लोग मिझे मिले थे, जंदनी वजना के कारण, इंसोननस के कारण, रूपे कारण के कारण, प्रधानमति मुद्रा वजना के कारण, सामान ने लोगों को कैसा लाप हुआ है, उसका उन्होंने सेल्वे करवाया, और बड़ी प्रेरक गटनाएं मिली, आज इतना समय नहीं है, लेकिन मैं जुरूर ऐसी गटनाओं को, बैंक के लोगों से कहूँगा, कि वो mygov.in पर उसको अप्लोड करें, लोग पढ़ें, लोग जना व्यक्ति के जीमन में कैसे ट्रास्फोर्मेशन लाता है, कैसे नई उर्जा भरता है, कैसे नया विश्वास भरता है, इसके सेंक्र उधारन मेरे सामने आए है, आप तक पहुंचाने का मैं पूरा प्रेयास करूँगा, और ऐसी प्रेरक घटना है कि मिडिया के लोग भ करके नई पीडियो को नई प्रेणा दे सकते हैं, मेरे प्यारे देश्वासियों, फिर एक बार आपको मिच्छामी दुक्रम, बहुत पर धन्यवाद नमस्कार, हमारे इस विशेष प्रिसारण में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ रमाद्यागी, आप देख रहे थे प्रधान मंत्री की मन की बात का 35 संसकरन, जिसमें एक बार फिर से प्रधान मंत्री ने बेहद एहम विश्यों को अपनी विशेष शैली में सहज प्रधान मंत्री ने कहा कि हिंसा को किसी भी सूरत में बरदाश्ट नहीं किया जाएगा, विविदताओं से भरे देश में, जीवन मूलियों के उपयोगिता, सामाने व्यवस्था बनाये के लिए कानून का महत्व, त्योहारों के संकेत और संदेश, उनसे प्रेणा लेकर स पंदित होता जीवन और उस प्रेणा को कैसे जन आंदोलन बनाया जाए,